डियने में आज सबसे पहले हम एक सुइसाइड लेटर का विशेशन करेंगे और ये बहुत गंभीर मुद्दा है ये सुइसाइड लेटर किसी आम व्यक्ति का नहीं है बलकि एक ऐसे व्यक्ति का है जो एक राज्य का मुख्यमंत्री था हम अरुनाचल प्रदेश के पूर मुख्यमंत्री कलिको पुल के सुइसाइड लेटर की बात कर रहे हैं और आज ये साथ पन्नों का सुइसाइड लेटर कोई आम सुइसाइड लेटर नहीं है मेरे हाथ में हैं ये 60 पन्ने और आज हमने दिन में इस सुइसाइड लेटर को पढ़ा है आप इसे ब्रश्टाचार के खिलाफ एक व्यक्ति की निजी चार्डशीट भी कह सकते हैं ये वो लेटर है जिसमें अरुनाचल प्रदेश के कई बड़े नेताओं सुप्रीम कोट के दो सिटिंग जजिस, कॉंग्रेस के कई बड़े नेताओं के अलावा अरुनाचल प्रदेश के सरकारी अधिकारियों के खिलाफ ब्रश्टाचार के बहुत ही गंभीर आरूप लगाए गए है आज हम इन आरूपों का विशलिशन करेंगे लेकिन उससे पहले आपको कलिखो पुल के बारे में कुछ बातें बता देते हैं ताकि आप जान लें कि कलिखो पुल कौन थे कलिखो पुल ने पिछले वर्श 9 अगस्त को आत्मत्या की थी कलिखो पुल 19 फरवरी 2016 को अरूणाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री बने थे मुख्य मंत्री बनने से पहले उन्होंने कौंग्रेस की नबामतुकी सरकार के खिलाफ बगावत कर दी थी और अरूणाचल प्रदेश में राष्ट पतिशासन लगा दिया गया था इसके बाद बीजेपी के समर्थन से कौंग्रेस के बागी विधायकों ने सरकार बनाई और कलिखो पुल को उस सरकार का मुख्य मंत्री चुना गया लेकिन सुप्रीम कोट ने जुलाई 2016 में अरूणाचल प्रदेश में कौंग्रेस की सरकार बहाल करने का फैसला सुना दिया जिसके बाद कलिखो पुल को मुख्य मंत्री पद से हटना पड़ा और इसके बाद अगले ही महीने यानि अगस 2016 में कलिखो पुल ने अचानक एक दिन आत्म हत्या कर ली मीडिया में ये खबर जिस तरह आई थी उसी तरह गयब भी हो गई लेकिन अब कलिखो पुल का साथ पन्नो का एक सुइसाइड लेटर सामने आया है इस लेटर में उन्होंने पूरे सिस्टम पर कई गंभीर आरूप लगाए हैं जिनके बारे में हम आपको आज विस्तार से बताएंगे लेकिन उससे पहले आपके लिए इस पूरे मामले का ताजा स्टेटस जानना बहुत जरूरी है कलिखोपुल के इस सुसाइड लेटर को लेकर उनकी पतनी डांग विमसाई पुल ने सुप्रीम कोट को एक चिठी लिखी और सुसाइड लेटर में लगाए गए आरूपों की सीबी आई जांच की मांग की कल सुप्रीम कोट ने कलिखोपुल की पत्नी की चिठी को एक याचिका में तब्दील कर दिया और आज से इस पर सुनवाई भी शुरू कर दी लेकिन आज कलिखोपुल की पत्नी ने अपनी उस चिठी को वापस ले लिया कलिखोपल की पत्नी का कहना था कि उन्होंने इस मामले की जाँच के प्रशासनिक आदेश जारी करवाने की मांग की थी जबकि अदालत ने प्रशासनिक आदेश जारी ना करके उस पर कोट में सुनवाई शुरू कर दी कलिकोपुल की पतनी के वकील ने ये भी कहा कि सुइसाइड लेटर के अंदर सुप्रीम कोट के दो वरिष्ट दो सिटिंग जजों पर आरोप लगाए गए हैं लेकिन इसके बावजूद इस मामले को सुनवाई के लिए सीनियर जजों की बेंच की बजाए सुप्रीम कोट के जूनियर जजिस की बेंच के सामने भीज दिया गया जो की सही नहीं है हमने बहुत संक्षेप में आपको ये समझा दिया कि इस पूरे मामले में अब तक सुप्रीम कोट में क्या हुआ और इस मामले का बैग्गराउंड और क्या है अब हम कलिकोपुल के इस सुसाइड लेटर को आपके लिए दिकोट करेंगे ये लेटर ऐसा है जिसके बारे में जानने के बाद शायद आपको भी बहुत घुसा आएगा इसमें जो आरोप लगे हैं ये आपने सुने बहुत होंगे पढ़े बहुत होंगे लेकिन एक पूरवे मुख्य मंतरी मरने से पहले अगर साथ पन्नों का ऐसा लेटर लिख कर जाए तो आप सोचिए उसकी गंभीरता क्या होगी और जब आप इस चिठी को पढ़ेंगे तो आपको ये पता लगेगा कि इस सरकार के बारे में हमारे देश के सिस्टम के बारे में, हमारे देश की जुडिशरी के बारे में आपके जितने भी डर थे, वो सब डर इस चिठी को पढ़ने के बाद सच साबित हो जाएंगे कलिखोपुल का साथ पन्नों का सुसाइड लेटर हिंदी में लिखा गया है एक राज्य के मुख्यमंत्री को सिस्टम में मौजूद सारे लूप होल्स यानि सारी कमियों के बारे में पता होता है क्योंकि वो उसी सिस्टम से निकल कर आता है और उसी सिस्टम के जरिये मुख्यमंत्री भी बना होता है उसे पता होता है कि सिस्टम में ब्रश्चाचार कैसे फलता फूलता है और नेता, मंत्री और सरकारी अधिकारी कैसे ब्रश्चाचार करते हैं पैसा कमाते हैं और यहां तक कि न्याय पालिका में भी ब्रश्चाचार कैसे होता है अपने इस suicide letter में कलिकोपुल ने देश के इसी भरष्ट सिस्टम को बे नकाब करने का दावा किया है इस suicide letter का शिर्षक है मेरे विचार शुरुवात में कलिकोपुल ने अपनी जीवन यात्रा के बारे में दो पन्नों में लिखा है मैं पहले आपको बता देता हूँ हिंदी में लिखा ये सुसाइड लेटर है देखिए और इसका शीर्षा को उन्होंने लिखा है मेरे विचार और हर पन्ने पर कलिको पुलके इसमें हस्ताक्षर है हर पन्ने पर उन्होंने अपने हस्ताक्षर किये शुरुआत में उन्होंने यही लिखा है कि मैंने एक बहुत ही गरीब और पिछले हुए घर में जर्म लिया मैंने उम्र भर दुख देखे, दुखों को सहा है और बहुत बार उन पर विजे भी पाई है और मैं समझता हूँ कि इस दुनिया में मैं अकेले ही आया हूँ और अकेले ही जाऊंगा ऐसा उन्होंने लिखा है शुरू के दो पन्नों साथ पन्नों के सुिसाइड लेटर के पेज नमबर 9 पर कलिखो पुल ने आज की राजनीती पर एक बहुत गंभी टिपणी की है यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि कलिखो पुल की ये टिपणी अरुनाचल प्रदेश के बारे में है कलिखो पुल ने लिखा है कि आज राज्य का हर एक नेता अपनी जेब भर रहा है अपने स्वार्थ पूरे कर रहा है जनहित से ज्यादा वो अपने अपने परिवार और रिष्टेदारों के वारे में सूच रहा है कलिकोपुल ने लिखा है कि उन्होंने ये महसूस ही नहीं किया बलकि खुद अपनी आखों से दिखा है वो ये भी लिखते हैं कि राज्य में मंतरी विधायक आपसी सहयोग से केवल खुद ही आगे बढ़ते हैं और गरीब जनता को नजर अंदाज कर देते हैं और मुख्य मंतरी बड़े बड़े नेताओं, बड़े सरकारी अधिकारियों और बड़े व्यापारियों को खुश करने में लगा रहता है कलिकोपुल ने इस उसाइड लेटर में अरुनाचल प्रदेश में हुए पीडियस घोटाले का भी जिक्र किया है इसमें कई पूरू मुख्य मंतरीयों और मंतरीयों के नामों का जिक्र है और कई अधिकारियों पर भी ब्रष्टाचार के गंभीर आरूप लगाए गए है कलिकोपुल ने ये भी बताया है कि कैसे सडख बनाने के नाम पर ब्रष्टाचार होता है 20 किलो मीटर की सडक को 46 किलो मीटर का बताय गया और पैसों का गबन कर लिया गया सुइसाइड लेटर में ये भी लिखा है कि जहां जनसंक्या है ही नहीं यानि जहां जनसंक्या थी ही नहीं वहां चावल का कोटा बढ़ा दिया गया जहां चावल, चीनी और गेहूं गया ही नहीं वहां जूटा बिल बना कर घोटाला किया गया। कलिकोपुल ने इस लेटर में अरुनाचल प्रदेश के भरष्ट मंत्रियों का पूरा की पूरा रेट कार्ड ही छाप दिया है। पेज नमबर 25 पर कलिकोपुल ने लिखा है कि राज्य में हर ट्रांसफर और हर प्रोमोशन के लिए रिश्वत ली जाती है। Zee News इन आरोपों की पुष्टी नहीं करता क्योंकि ये अभी तक सर्फ आरोप हैं। इनकी जाच होने के बाद ही ये पता चलेगा कि ये आरोप सही हैं या गलत हैं। लेकिन अगर ये आरोप सच है तो ये बहुत ही गंभीर मामला है जिसकी पूरी जाच होनी चाहिए। इस सिवसाई लेटर में कलिखोपुल ने कॉंग्रेस के कई नेताओं पर रिश्वत मांगने के गंभीर आरोप लगाये हैं। इनमें कई पूर्व केंद्रे मंत्री और बड़े नेता भी शामिल है। फिर भी मैं तीन बार कोट केस जीत कर आज भी कॉंग्रेस पार्टी से जुड़ा हूँ। सच पूछो तो मैंने कॉंग्रेस का असली चेहरा देखा है। और अब मेरी कॉंग्रेस में और राजनीती में रहने की इच्छा ही नहीं है। कॉंग्रेस के बड़े नेताओं ने अपना राजधर्म नहीं निभाया और नाहीं निभा रहे हैं। मैं खुद को बहुत ही अभागा समझता हूँ कि मैं इतने सालों तक अंधेरे में चलता रहा। ऐसी पार्टी से जुड़ा रहा जिसने मुझे खून, मशक्कत, पसीने और आंसू के अलावा कुछ नहीं दिया। मुझे कहने में शर्म महसूस होती है लेकिन कॉंग्रेस ऐसी पार्टी है जिसका पूरा धाचा ही भरष्ट है। ऐसा उन्होंने लिखा है नीचे कलिकोपुल के हस्ताक्षर है। लेकिन क्योंकि हम जैसा कह रहे हैं इन आरूपों की पुष्टी नहीं हो पा रही है इसलिए आज हम आपको वो नाम नहीं बता रहे हैं लेकिन इसमें वो नाम लिखे हैं। इसी चिठी में कलिकोपुल ने नियाय पालिका पर गंभीर भरष्चाचार के आरूप लगाये हैं और ये एक बहुत बड़ी बात है। और वो हिस्सा है पेज नंबर 40 देखिए पेज नंबर 40 में क्या लिखते हैं। और इसको आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये आरोब बहुत बड़ा है। तो लिख रहे हैं मुझसे जुलाई 12 तारीख की रात 9 बजे तक संपर्क किया गया कि अगर मैं एडवांस 9 करोड रुपे दे दूँ तो फैसले को एक महीने तक टाला जा सकता है और मेरे पक्षमे फैसला देने पर बाकी 77 करोड रुपे देने की बात कही। लेकिन मैंने उनकी एक नहीं सुनी और नहीं पैसे देने के लिए राजी हुआ। का फैसला आने के बाद कलिको पुल को अपनी कुर्सी गवानी पड़ी थी। यानि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था वो कलिको पुल के खिलाफ आया था। यानि कलिको पुल के मताबिक अगर वो 86 करोड रुपे दे दी होते तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला उनके पक्ष में आ सकता था है। यह कहने की कुशिश कर रहे हैं। लेकिन यहां एक बार फिर आपको याद दिला दे और याद रखना होगा कि यह कलिको पुल के अपने विचार हैं। और इन विचारों और आरोपु की पुष्टी अब तक नहीं हो पाई है। इसमें वैसे उन्होंने जज़ों के नाम भी लिखे हैं लेकिन हम वो नाम आपको पढ़कर नहीं सुना रहे हैं। कलिको पुल ने एक और बहुत बड़ी बात पेज नंबर 41 पर लिखी है। यहाँ पर कलिको पुल यह बता रहे हैं कि कैसे देश की नियाए विवस्था, नियाए पालिका से उनका भरोसा उठ गया है। कलिको पुल ने लिखा है कि यह सब कुछ उन्होंने अपनी अंतरात् हिस्सा भी मैं आपको आज पढ़कर सुनाना चाता हूँ। मैंने जो बातें यहां बताई हैं वो शत प्रतिशत सही हैं। मैंने यह बातें अपनी अंतरात्मा से कही हैं। मैंने इन्हें कहीं भी बढ़ा चड़ा कर मिर्च मसाला मिला कर पेश नहीं किया और नहीं तथ्यों से कोई छेड़ छाड़ की है। तो यहाँ पर उन्होंने भारत की नियाए विवस्था पर बहुत गंबीर सवार उठाए है हाला कि ये चठी पढ़कर सुनाना भी अपने आप में कोई बहुत बड़ी हिम्मत का काम है और ये हिम्मत हम आज आपके सामने कर रहे हैं क्योंकि जो कुछ कलिकोपुल ने इस चठी में लिखा है उससे ना सरफ नियाए विवस्था इस देश की बलकि इस देश के तमाम लोग चाहे वो सरकारी लोग हों चाहे वो नेता हों और पूरी की पूरी विवस्था कट घरे में खड़ी हो जाएगी और ऐसी बातें लोगों को अच्छी नहीं लगती ना पढ़ने की हिम्मत होती है और ना सुनने की हिम्मत होती है कलिको पुल ने अपने सुसाइड लेटर के पेज नंबर 51 और 52 में ये लिखा है कि कैसे नेता और मंत्री पैसा कमानी के लिए खुद टेंडर निकालते हैं और जनहित के कामों को लटकाते रहते हैं अब देखिए उन्होंने टेंडर के बारे में क्या लिखा है पेज नंबर 51 और 52 देखिए सच्चा ही सुनकर आपको भी घुसा आएगा राज्य में कॉंट्रेक्ट निकलने पर विधायक और मंत्री अपने बीवी बच्चों के नाम पर कॉंट्रेक्ट लेते हैं किसी और को कॉंट्रेक्ट देने पर भी उसमें अपनी हिस्सेदारी रखते हैं ऐसे में अच्छे और नेक कॉंट्रेक्टर का क्या होगा वही काम समय पर पूरा नहीं होगा और नहीं काम में कोई गुनवत्ता यानि क्वालिटी वर्क होगी ऐसा उन्होंने लिखा है उसके बाद अगले पन्ने पर भी उन्होंने कुछ लिखा है राज्य में स्कीम्स जन्रता की जरूरत के हिसाब से नहीं बलकि मंत्रियों और विधायकों के पैसा कमाने के मतलब से बनाई जाती है ये लोग टेंडर पहले ही तै कर पैसों का हिसा भी तै कर लेते हैं कि किसको कितना परसेंट पैसा मिलेगा राज्य में स्कीम्स सेंक्शन होने पर काम में प्रगती नहीं आती बलकि मंत्रियों और विधायकों के खजानों में व्रद्धी होती है जिसे वे मिल जुल कर हजम कर लेते हैं सरकार और जनता के प्रोजेक्ट्स खत्म होने से पहले ही नेताओं की बिल्डिंग बन जाती है असल में स्कीम सेंक्शन होने के बाद कॉंट्रेक्ट का काम एक साल में पूरा हो जाना चाहिए और प्रोजेक्ट बड़ा होने पर जादा से जादा दो साल में के अंदर काम पूरा हो जाना चाहिए लेकिन अरुनाचल प्रदेश में एक प्रोजेक्ट को आठ से नौ साल तक लंबा खीचा जाता है ताकि विदायक और मंत्री जादा से जादा अपनी जेब भर सके देखिए कितनी करदी सच्चाई ये व्यक्ती अपने सिवसाइड लेटर में लिख कर गया है अब आप खुद सोचिए कलिकोपुल ने साथ पन्नों में जो कुछ लिखा है असल में ये सब आप बहुत सारी फिल्मों में देख चुके होंगे और बहुत सारी किताबों में पढ़ चुके होंगे आपने इस तरह की अववाएं लगातार सुनी होंगी लेकिन कोई पूर मुख्यमंत्री मरने से पहले ये बातें लिख कर जाए ये एक बड़ी बात है कलिखो पुल का ये सुसाइड लेटर संसनी खेज होने के साथ साथ बहुत भावुक है डियने में आज हमने इस चिठी का विशेशन इसलिए किया क्योंकि इसमें ऐसी बहुत सारी बातें लिखी हुई है जिन्हें नजर अंदाज नहीं किया जा सकता जिनको पढ़ने के बाद चुप रहना मुश्किल है हम आपको ये भी बता देते हैं कि ये सुसाइड लेटर वैसे तो काफी पहले बाहर आ गया था लेकिन हमारे देश में किसी ने भी इसको जरुता के सामने पेश करना ठीक नहीं समझा और जादातर लोग इस सुसाइड लेटर को पढ़कर चुप हो गए शांत हो गए बोलने की हिम्मत नहीं दिखा पाई लेकिन आज हमें ऐसा लगा कि इस इन साथ पन्नों को पढ़ने के बाद चुप रहना बहुत मुश्किल है कम से कम हमारे लिए चुप रहना बहुत मुश्किल था और इसलिए हमें ऐसा लगा बहुत सारे लोगों को ये बातें चुबी होंगी बहुत सारे लोग हमसे नाराज होंगे बहुत सारे लोग हो सकता हैं हमारे उपर कोई केस भी कर दें लेकिन हमें ऐसा लगा कि एक पूरू मुख्यमंत्री का ये सुिसाइड नोट आज जनता तक पहुँचना ही चाहिए हमें लगता है कि अगर कलिकोपुल के इन आरोपों में जरासी भी सच्चाई है तो ये भारत के इतिहास के सबसे बड़े खुलासों में से एक होगा इस खुलासे को समझने की कुशिश कीजिए ये बहुत बड़ा खुलासा है और अगर किसी ने भी इस पर विचार किया गंभीर रूप से इसकी जाच करवाई और इन तमान समस्याँ को हटाने की कोशिश की तो इस देश का भला हो सकता है ये वो आरोप हैं जो आरोप लगाने से पहले किसी भी विक्ति की रूप काम जाती है इसलिए लोग खुल कर ऐसे आरोप नहीं लगाते खुल कर ओफिशली ओन रिकॉर्ड लोग ये बातें नहीं कह सकते नहीं लिख सकते किसी की इमत ही नहीं होगी लेकिन अब वो समय आ गया है जब इसको हमें और जादा छोपाना नहीं चाहिए इसलिए हमें लगता है कि इसकी निश्पक्ष जाच होनी चाहिए और आज पहली बार ZNews इस पूरी चिट्धी को और इस चिट्धी के जो कंटेंट से यानि इसमें जो कुछ लिखा है उसे पहली बार जनता की अदालत में यानि आपकी अदालत में ला रहा है पब्लिक डोमेन में ला रहा है अब आप खुद सोचिए कि इस पर क्या होना चाहिए लेकिन जाते जाते आपको इतना जरूर बता दें कि ये कलिकोपुल की चिट्टी है इसमें जो आरोप लगाए गए हैं वो गंभीर हैं लेकिन वो आरोप सही है या गलत ये कहने की स्थिती में आज हम भी नहीं हैं हम इन आरोपु की पुष्टी नहीं कर सकते लेकिन हाँ अगर इनकी जांच कराई जाए तो इनकी पुष्टी हो सकती है और पता चल सकता है कि कलिकोपुल साथ पन्ने ये क्यों लिख कर गए इसके पीछे की कहानी क्या है